To Dosto Aagr aap Angleone की एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं और आप Angleone की एप्लीकेशन का जो पासवर्ड होता है उसको आप चेंज करना चाहते हैं तो आप ऐसा कैसे कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि ये आप देख सकते हैं Angleone का एप्लीकेशन है और जिसको जब हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर हमें एक पासवर्ड हमसे मांगा जाता है और ये जो पासवर्ड है, ये जो पिन है, ये पिन कुछ इस प्रकार का है। और, और अगर हम चाहते हैं कि हमें इस पिन को चेंज करना है तो वो हम कैसे कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो पिन को चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले जो भी पिन आपका है उस पिन को एंटर करके आपको यहाँ पर सबसे पहले इस एप्लीकेशन में लॉगिन कर लेना है। और जैसे ही आप लॉगिन करते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो है अकाउंट्स का। आपको यहाँ पर इस अकाउंट वाले ऑप्शन पे टैप करना पड़ेगा और अकाउंट वाले ऑप्शन पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब आप इस पेज को थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे और जब आप इसके नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो है सेटिंग्स का। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटिंग्स का एक ऑप्शन आ चुका है। तो आपको बस करना ही है कि आप बस इस सेटिंग्स वाला ऑप्शन पे टैप कर दीजिए और जैसे ही आप सेटिंग्स वाला ऑप्शन पे टैप करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में एक ऑप्शन है, वो है चेंज पिन का। सो यहाँ पर ये वही चेंज पिन का ऑप्शन है, चेंज पासवर्ड का ऑप्शन है। तो आपको बस यहाँ पर इस चेंज पिन वाला ऑप्शन पे टैप कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो भी रिसेंट में जो भी पासवर्ड आप यूज़ करते हैं, जो भी आपका पासवर्ड था, उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा।
आपका अभी है।
और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड नंबर पे एंटर न्यू पासवर्ड। इसके बाद आप जो भी नया पासवर्ड बना, बनाना चाहते हैं 4 डिजिट का जो भी कोड आप डालना चाहते हैं उस नए कोड को आप यहाँ पर एंटर कीजिए। उसके बाद दोबारा से उस नए कोड को आप यहाँ पर एंटर कीजिए। और इसके बाद नीचे में जो ऑप्शन आप देख रहे हैं सबमिट का, आपको बस यहाँ पर इस सबमिट वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है। और जैसे ही आप इस प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं इसके बाद आपका जो पासवर्ड है वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। और इसके बाद आपने जो भी पासवर्ड, जो भी पिन यहाँ पर एंटर किया था, जो भी न्यू पिन आपने यहाँ पर डाला था, वो नया पिन सेट हो जाएगा और आप उस नए पिन को एंटर करके इस Angleone की एप्लीकेशन में लॉगिन कर सकते हैं।